हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई Magnet Brains के इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर, जहां हम सारे लोग मिलकर आपको प्रोवाइड कराते हैं K twelve that is kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक all the concept, every chapter of every class. जी हां, CBSE इंग्लिश मीडियम बोर्ड की क्लास किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक बेटा हर एक क्लास के हर एक सब्जेक्ट के हर एक कॉन्सेप्ट को, हर एक चैप्टर को इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन के साथ आप तक पहुंचाया जाता है इन वीडियोस के थ्रू, जो वीडियोस रिच क्वालिटी में होते हैं भाई, और आपके भेजे में, आपके दिमाग में सीधा कॉन्सेप्ट को डाल देते हैं। जी हां, आपको और एक चीज बताना चाहता हूं, अगर आप हिंदी मीडियम के बच्चे हैं तो यार हिंदी मीडियम के भी जितने बच्चे हैं ना, फॉर क्लासेस सिक्स टू ट्वेल्व, छठी क्लास से बारहवीं क्लास तक के जितने भी विद्यार्थी हैं, तो भाई सुन लो, Magnet Brains का हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल बहुत अच्छी तरीके से आपको हर एक वीडियो प्रोवाइड कर रहा है for every class starting from six to twelve, sixth class से ट्वेल्थ क्लास तक UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board and Delhi board, ये पांच स्टेट बोर्ड्स बढ़िया तरीके से केटर किए जा रहे हैं हमारे बहुत प्यारे से Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर। तो भैया जितने भी छह क्लास, छह से लेकर क्लास बारहवीं तक, छठी क्लास से बारहवीं तक, इन पांच बोर्ड से हिंदी मीडियम वाले बोर्ड से रिलेटेड है, पढ़ाई कर रहे हैं, तो वो सुन लें अच्छे से। और अगर आपकी जान पहचान में कोई भी ऐसा बच्चा है जो हिंदी मीडियम से रिलेटेड है तो भाई उनको भी ये मैसेज कन्वे कर देना। इसी के साथ बता देना चाहता हूं कि Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर, हमारी वेबसाइट पर और हमारे एप्लीकेशन पर तीनों जगह आपको सारे के सारे वीडियोस मिलेंगे प्रॉपरली अरेंज एक बढ़िया वाले सीक्वेंस में, सो that आपको आपकी पढ़ाई करने में किसी भी प्रकार की कोई झंझट, कोई टेंशन नहीं होगी दोस्त, और आप अपनी पढ़ाई फ्लॉलेसली कर सकते हैं। इसी के साथ एक और चीज, आपका बहुत डाउट था, आपका बहुत क्वेश्चन आ रहे थे कि सर आप जो नोट्स हमें प्रेजेंट करते हो स्क्रीन पर, इन नोट्स को हम कैसे डाउनलोड करें, what is the way to download these notes. तो मैं बता देना चाहता हूं, this is for specially English medium CBSE board वाला बच्चा, सुन ले बेटा, क्लास सिक्स से लेकर class twelve CBSE English medium board वाला बच्चा अपने लिए हर सब्जेक्ट के नोट्स डाउनलोड कर सकता है हमारी वेबसाइट विजिट करके। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com, या फिर आप हमारी एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर सकते हो, वहां पर भी आपको ग्रैब ई नोट्स का एक ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही एप्लीकेशन खुलेगी या वेबसाइट खुलेगी तो ग्रैब ई नोट्स, बस उस पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे आप अपनी क्लास सेलेक्ट कर लेना, सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना, जिस भी सब्जेक्ट के नोट्स की रिक्वायरमेंट है। डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, बढ़िया तरीके से पीडीएफ फॉर्म में, ई फॉर्म में डाउनलोड करो और मस्त पढ़ाई करो दोस्त। चलिए शुरू करते हैं जीशान सर के साथ आज का बढ़िया वाला लेक्चर। इस वीडियो में बेटा हम तीन एग्जाम्पल्स जो हैं miscellaneous examples of this set chapter, जो चैप्टर नंबर वन है हमारी class 11th का, उसके तीन बढ़िया वाले एग्जाम्पल्स हमको सॉल्व करना है दोस्त, और वो तीनों एग्जाम्पल्स miscellaneous examples नाम की हेडिंग के अंदर आते हैं जो आपकी ncert की प्यारी सी क्यूट सी बुक में दिए गए हैं। तो इन तीन एग्जाम्पल्स का बढ़िया वाला मस्त वाला एक्सप्लेनेशन लेकर आया हूं इस वीडियो में। ज्यादा लेंदी वीडियो आई गेस नहीं होगा, तीन चार एग्जाम्पल्स है, छोटे छोटे एग्जाम्पल्स हैं। चलिए शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले you have to make sure pen लेकर बैठना, P for pen, P for paper, paper लेकर बैठना, पी फॉर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, पी फॉर पेशेंस, थोड़ा सा सब्र भी रखना पड़ेगा, और तब जाके पी फॉर प्रोग्रेस आएगी। ये पांच पी अगर तुम्हें मिल गए तो maths में प्रो बन जाओगे। चलिए सर शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा मिसलेनियस एग्जाम्पल का क्या है, पढ़ ले बेटा, जल्दी से पढ़ ले। देख, <clears throat> Show that the set of letters needed to spell cataract and the set of letters needed to spell tract are equal. तो मैं इसके लिए इक्वल सेट की परिभाषा आनी चाहिए कि सर इक्वल सेट होते क्या हैं। तो बेटा एक बात सुन लो अच्छे से, इक्वल सेट सबसे पहले तुम्हें यह समझना पड़ेगा कि इक्वल सेट में सबसे पहले जो number of number of elements होते हैं, दो सेट ले लिया अपन ने। फॉर एग्जाम्पल मान के चल बेटा मैंने एक सेट ए ले लिया है ना, इक्वल सेट वाले आ, वीडियो में सेशन में मैंने तुम्हें क्लियर समझाया था कि इक्वल सेट और इक्विवेलेंट सेट में फर्क होता है। तो सर एक सेट मैंने ए ले लिया, एक सेट मैंने बी ले लिया। सर सबसे पहला काम यह है कि ए के अंदर भैया कौन कौन है, ए के अंदर है वन टू थ्री फोर, ए के अंदर है वन टू थ्री फोर। बी के अंदर कौन कौन से मेंबर्स हैं सर, बी के अंदर है टू फोर वन थ्री, ठीक है सर, यहां टू फोर वन थ्री है। सबसे पहला कार्य तुम्हें करना है इन दोनों सेट को अगर इक्वल चेक कर रहे हो तो इनकी कार्डिनैलिटी चेक करो, इनका कार्डिनल नंबर सबसे पहले पता करो। कार्डिनल नंबर बोले तो सर एन ए मतलब कि सेट ए में कितने मेंबर हैं विदाउट रिपीटेशन, रिपीट नहीं होना चाहिए कोई मेंबर। तो सर वन टू थ्री फोर, यहां तो सिर्फ चार मेंबर्स हैं। <clears throat> अब बात कर लेते हैं कार्डिनलिटी ऑफ सेट बी। बेटा cardinal number of set B, set B में कितने लोग बैठे हुए हैं, कितने मेंबर हैं, रिपीट नहीं होना चाहिए सर। टू है, फोर है, वन है, थ्री है, कोई रिपीटेड नहीं है, चार मेंबर्स हैं। अगर आपके दोनों सेट के कार्डिनलिटी यानी कार्डिनल नंबर मैच कर गए तब आप आगे का स्टेप पढ़ोगे, आगे का स्टेप अप्लाई करोगे। लेकिन अगर मान के चलो यहां तीन लोग हैं, यहां चार लोग हैं, हमारी कार्डिनलिटी ही मैच नहीं करी, तो सोच लेना कि ये इक्वल हो ही नहीं सकते। इक्वल सेट होने के लिए सबसे पहला कार्य दोनों सेट को यह करना पड़ेगा कि भैया दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट्स मैच करने चाहिए, यानी कार्डिनलिटी या कार्डिनल नंबर दोनों सेट का मैच करना चाहिए। बात नंबर दो, अगर हमारी कार्डिनलिटी मैच कर जाए कि भैया हमारे पास number of elements in A और number of elements in B match कर गया, तब जाके हम सेट नंबर स्टेप नंबर दो की बात करेंगे। Sir what is step number two? बेटा स्टेप नंबर टू की जब हम बात करेंगे तो यहां अब हमें ditto same to same elements match करना है, elements should be same. Sir ये कैसे मैच करें? अरे भैया <clears throat> ए में वन है ना, बी में भी वन होना चाहिए। हाँ सर वन है। सर ए में टू है ना, बी में भी टू होना चाहिए। सर ए में थ्री है ना, बी में भी थ्री होना चाहिए। ए में फोर है ना, बी में भी फोर होना चाहिए। सारे के सारे एलिमेंट्स बिल्कुल डिट्टो सेम है, ऑर्डर से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। सर सेकंड वाले में पहले टू लिखा, पर फर्स्ट वाले सेट में पहले वन लिखा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता दोस्त। कैसा भी ऑर्डर हो, हमारे कार्डिनल नंबर मैच करने के बाद हमें मैच कराने पड़ेंगे एलिमेंट्स। तो जब हमने सेकंड सेट में एलिमेंट्स भी मैच करा लिया, अब हम कह सकते हैं set A is equal to set B. Perfect, बिल्कुल परफेक्ट सर। अब हम यहां पर आते हैं सर, ठीक है, ध्यान देना, <clears throat> ध्यान देना, बात समझना बेटा। जी सर, बात नंबर, ये एग्जाम्पल था बस, ठीक है सर। यहां पर यह कह रहे हैं कि एक सेट है हमारे पास, और वो सेट जो है ना कैटरेक्ट, यानी कैटरेक्ट की स्पेलिंग में जो लेटर्स यूज होते हैं ना, उन लेटर्स का सेट है। चलो अपन सेट मान लेते हैं बेटा एक्स, let us से यहां पर एक सेट एक्स है, और यहां पर हमें कैटरेक्ट की स्पेलिंग, जो भी कैटरेक्ट की स्पेलिंग है उसमें यूज होने वाले लेटर्स का सेट बनाना है। चलो भैया सी लिख दो, ठीक है सर, सी हो गया, यहां पर कट मार दो, सी पे कट मार दो। अब मैं एक बात बताऊं, हाँ सर बात बताओ, सी हो चुका है, दोबारा सी नहीं आएगा। सेट जब हम रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं, कोई भी चीज, कोई भी मेंबर, कोई भी एलिमेंट रिपीट नहीं होता है दोस्त, ठीक है। सी लिख दिया सर। अब क्या लिखना है, चलो ए लिख दो सर, ए आ गया, ठीक है सर, ए आ गया। नेक्स्ट ए आ गया सर, ए आ गया, ए पे क्रॉस मार दो, ठीक है। टी लिख दो सर, चलो भैया टी लिख देते हैं सर, टी पे क्रॉस मार दो, ठीक है सर। ए लिख दो सर, अब सर ए लिखते हैं सर, ए लिखते हैं, ए लिख, ओ भाई ये दोबारा क्यों लिख दिया, ये तो ऑलरेडी आ गया था। ओ हाँ, तो ये ए हम दोबारा नहीं लिखेंगे, यानी कि ये जो ए है ये दोबारा नहीं लिखा जाएगा, काट दो, ये ए दोबारा नहीं लिखा जाएगा, काट दो। ए, ए और ए तीनों ए को रिप्रेजेंट इसने कर दिया, हम रिपीट नहीं करते हैं सेट में किसी भी एलिमेंट को। नेक्स्ट, ऐसे ही सर सी भी ऑलरेडी यहां आ चुका है, तो अब यहां का सी भी कट जाएगा, बात समझ में आ गई। टी भी ऑलरेडी आ चुका है, यहां का टी भी कट जाएगा, बचा आर, तो आर और लिख दो, सेट बंद कर दो। यह है भैया कैटरेक्ट में मात्र चार लेटर्स का इस्तेमाल हुआ, बार बार हुआ, यह बात सही है कि बार बार हुआ, पर हम जब सेट बनाएंगे इनके लेटर्स का, तो सेट बनाने में, रोस्टर फॉर्म लिखने में हम किसी भी सेट के अंदर किसी भी लेटर को, किसी भी नंबर को, किसी भी एलिमेंट को, किसी भी मेंबर को रिपीट नहीं करते। तो हम कह सकते हैं कैटरेक्ट में यूज होने वाले जो लेटर्स हैं उनके सारे के सारे जो लेटर्स का सेट बनेगा वो यही होगा। अब बच्चे कहेंगे सर कैटरेक्ट में तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ लेटर्स आ रहे, पर आपने तो चार लिखे बस। अरे बबुआ, यहां पर जितने भी लेटर्स हैं वो रिपीट हो रहे हैं कैटरेक्ट की स्पेलिंग में, तो हम सेट में थोड़ी ना रिपीट करके लिखते हैं। समझ में आई बात? Yes sir. अब यहां बात कर लेते हैं भैया एक और सेट की, वाई की, जो कह रहा है the set of letters needed to spell tract, T R A C T, ठीक है sir, T R A C T. तो इस बार जैसे हमने कैटरेक्ट के लिए किया, अब हमें T R A C T इसके लिए भी सेट बनाना है। चलो बनाओ भैया, टी लिख दो, हाँ सर लिख दिया, और टी को काट दो भैया, टी गया। यार एक बार इस स्पेलिंग का जो टी है वो आ चुका, क्या दोबारा हम लिखेंगे इस टी के लिए? नहीं लिखेंगे, इसको भी काट दो, नहीं लिखेंगे इसके लिए। इन दोनों टी के लिए जो सेट में रिप्रेजेंटेशन है, जो भैया आया है टी की जगह दिखाने, वो एक ही बार लिखा जाएगा बस, ठीक है, डन सर। इसके बाद कॉमा, आर है सर, आर लिख दो, आर को कट कर दो सर, अब आर गया, ठीक है। ए है सर, ए लिख दो कॉमा लगा के, ए गया, ठीक है सर, ए गया। सी है सर, सी को और लिख दो कॉमा लगा के, सी लिख दिया, और सर इस बार सी भी गया। टी हम लिखेंगे नहीं दोबारा क्योंकि टी ऑलरेडी आ चुका है, इसीलिए हमने इस टी को भी कट कर दिया और ये हो गया। अब हमारे पास एक्स और वाई दो सेट बन गए सर। <clears throat> एक्स बन गया सर अपने पास सी ए टी आर, ठीक है, है ना, और जो वाई बना सर ये बना हमारे पास T R A C. Sir जल्दी से चेक करो, ये कह रहे हैं कि ये इक्वल है, they are saying x is equal to Y, बिल्कुल है, बिल्कुल है। देखो कैसे, सबसे पहली चीज नंबर वन, स्टेप नंबर वन, जो एक्स में नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं और जो वाई में नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो बराबर है। बोलो कैसे, देखो ऐसे, एक्स के अंदर है वन टू थ्री फोर, वाई के अंदर है वन टू थ्री फोर, तो सर यहां जो number of elements in X आया वो आया चार, यानी कार्डिनलिटी। यहां जो number of elements in Y आया वो आया चार, यानी चार मेंबर्स है इसके अंदर, कार्डिनलिटी। तो ये दोनों तो इक्वल आ गए, दोनों ही चार चार है। उसके बाद क्या करते हैं, जब कार्डिनलिटी इक्वल हो जाती है उसके बाद हम दोनों सेट में मौजूद मेंबर्स को मैच करते हैं सर। तो चलो मेंबर्स को मैच कर लिया जाए। सर यहां सी है, यहां सी है, बिल्कुल परफेक्ट है। यहां ए है, यहां ए है, बिल्कुल परफेक्ट है। टी है सर, यहां भी टी है, बिल्कुल परफेक्ट है। यहां आर है, यहां भी आर है, परफेक्ट है। तो हम सेकंड स्टेप में लिखेंगे members are also common, members are या एलिमेंट्स भी लिख सकते हो, मेंबर्स आर ऑल्सो कॉमन, दोनों सेट में मेंबर्स बिल्कुल कॉमन हैं, are also common in X and Y. जैसे ये दोनों स्टेप फुलफिल हो गए, लिख देना दोस्त, इन दोनों की मदद से X is equal to Y, यानी दोनों सेट इक्वल है, हो गया खत्म। जल्दी से कॉपी कर लो बेटा, ठीक है, just copy this fast. <clears throat> Done sir. अभी example 24 पे चलेंगे, तब तक थोड़ा सा आप देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो भाई। हम्म, <clears throat> चलो भाई मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, ठीक है। इक्विवेलेंट सेट जो होते हैं ना बेटा, उसमें मात्र कार्डिनल नंबर इक्वल होने चाहिए। जैसे तुम्हें बता देता हूं बेटा, जैसे मान के चलो बेटा हमारे पास एक सेट पी है और एक सेट क्यू है, ध्यान से सुनना, ठीक है सर। इसके अंदर है हमारे पास टू थ्री फोर, ठीक है, इसके अंदर तीन एलिमेंट्स हैं, और इसके अंदर बेटा हमारे पास है let us से A B C, A B C. अब सुनना मेरी बात, यहां पर सबसे पहले मैंने कहा चेक करो ये इक्वल है कि नहीं, तुम क्या करोगे सर, सबसे पहले number of elements in P यानी कार्डिनल नंबर थ्री है सर, देखो एक दो तीन सर, नंबर ऑफ क्यू यानी कार्डिनल नंबर ऑफ क्यू एक दो तीन, सर ये तो मैच कर गया sir, number of elements in P और number of elements in Q ये तो मैच कर गया।
इसको मैच करने के बाद हमें एलिमेंट्स भी मैच कराने पड़ेंगे, और अगर एलिमेंट्स मैच नहीं करे तो ये इक्वल नहीं है, इक्वल नहीं है दोस्त। सर टू यहां है पर टू यहां नहीं है, बात खत्म हो गई, दे आर नॉट इक्वल. एक भी अगर मिसमैच हो गया छोड़ देना, वो इक्वल नहीं है। तो सर हम कह सकते हैं P इक्वल नहीं है Q के, P and Q are not equal, लेकिन लेकिन इक्विवेलेंट है, इक्विवेलेंट है। जी हां, कैसे है इक्विवेलेंट सर जी? सबसे पहली चीज, अगर बस कार्डिनल नंबर मैच हो जाए दोनों सेट का, अगर कार्डिनल नंबर मैच हो गया दोनों सेट का, तो लिख देना कि sir they are what, they are, they are अपना बढ़िया वाला इक्विवेलेंट सेट है ना। मेंबर अलग अलग है, यहां नंबर्स हैं, यहां पर वेरिएबल्स हैं, यहां पर लेटर्स हैं, मेंबर्स बिल्कुल अलग हैं, उधर अलग हैं, इधर अलग है, लेकिन नंबर ऑफ मेंबर्स तीन, नंबर ऑफ मेंबर्स तीन, तो ये इक्विवेलेंट सेट कहलाएगा। डन। चलो सर नेक्स्ट करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर या एग्जाम्पल नंबर 24। ठीक है, चलो भाई एग्जाम्पल नंबर 24 यानी आज के सेशन का बेटा दूसरा एग्जाम्पल करते हैं, इसको क्लियर करते हैं। नेक्स्ट 24 एग्जाम्पल है, list all the subsets of the set this. अरे भैया सबसे पहले एक बात बताओ, आपने मेरा वो वीडियो देखा है क्या जिसमें मैंने आपको सबसेट के सारे के सारे कॉन्सेप्ट बताए हैं? सबसेट सबसे पहले किस चीज को कहते हैं ये बताया है, किस आ, आप कह सकते हो किसी एक सेट को देखकर हम उसके नंबर ऑफ सबसेट बता सकते हैं। सारा कुछ मैंने आपको मेरे अपने एक वीडियो में, मेरे अपने एक सेशन में कंप्लीटली आपको एक्सप्लेन करा था, उसका नाम था सबसेट्स। देख लेना प्लेलिस्ट में है बेटा वीडियो। चलते हैं अपन इस, इस क्वेश्चन पे, क्योंकि यहां पर भी वही सारे के सारे कॉन्सेप्ट यूज होने वाले हैं। बात नंबर एक, लेट अस से कि इस सेट का नाम है ए। चलो सर इस सेट का नाम है सर ए, ठीक है। इस सेट के अंदर है माइनस वन, जीरो और वन। अरे भैया एक बात बताओ, एक बात बताओ, इसमें कितने एलिमेंट्स हैं? अगर मैं बात करूं elements, number of elements in A, तो आप कहोगे सर तीन एलिमेंट्स हैं, एक दो तीन, ठीक है। अगर मैं कहूं कि बेटा इसको एन ए की जगह सिर्फ एन से शो कर लो तो कोई मसला, कोई दिक्कत? नो सर, कोई दिक्कत नहीं, एन थ्री मान लिया। अब एक फॉर्मूला बताया था मैंने आपको उस वीडियो में कि बेटा किसी भी सेट को देखकर आप इसके कितने सबसेट होंगे ये बता सकते हो। कैसे सर? बहुत आंसर इजी है। Number of subset, number of subset, number of subset भैया एक सेट के कितने सबसेट होंगे कैसे बताते हैं? नंबर ऑफ सबसेट्स बताने का फॉर्मूला है बेटा two raise to the power n, two raise to the power n. ठीक है सर, ये एन क्या है? सर मैंने कहा भैया इस सेट का बताओ कितने सबसेट होंगे। मैंने अभी ये नहीं पूछा कि कौन कौन सबसेट होगा। सबसे पहले यार एक बात बताओ, मैं कह रहा हूं कि मेरी क्लास है, मेरी क्लास है, मैं क्लास टीचर हूं इलेवेंथ ए का। भाई क्लास टीचर होने के नाते मुझे सारे क्लास के आप कह सकते हो स्टूडेंट्स के नाम पता होने चाहिए, लेकिन नाम पता होने से पहले मुझे यह तो पता होना चाहिए कि मेरी क्लास में कितने बच्चे हैं। सबसे पहला तो यही अपना दायित्व है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भैया जीशान सर आप 11th बी के क्लास टीचर हो, आपको यही नहीं पता कि आपकी क्लास में कितने बच्चे हैं, तो ये तो फिर बहुत शर्म की बात है। तो भैया सबसे पहले इस सेट के कितने सबसेट है ये पता होना जरूरी है, और फिर बाद में अपन पता लगाएंगे कि कौन कौन से सबसेट हैं। तो सर सबसेट कितने होंगे ये पता लगाने के लिए आपको काउंट करने पड़ेंगे एलिमेंट्स, जो कि आया थ्री, और ये एन वही है। N is called as the number of elements in the given set. जिस सेट के सबसेट निकालना है उसमें कितने एलिमेंट्स हैं ये एन प्रेडिक्ट करता है, एन पावर बन जाएगा। आंसर क्या आएगा? मतलब आंसर तो नहीं, two raise to the power three का मतलब है टू टू जा फोर टू जा एट सर। तो अपने पास कितने सबसेट आएंगे? एट सबसेट्स, आठ सबसेट आएंगे इस सेट के, एट सबसेट होंगे। Clear sir, done sir, done sir, done sir. अब सबसेट निकाल लेते हैं कि पता चल गया कि भैया जीशान सर आपकी क्लास में <clears throat> आठ बच्चे हैं। तो भैया सबसेट्स अब लिख देते हैं सबसेट्स, ठीक है। सबसेट्स निकालने का तरीका, सबसे बेस्ट तरीका क्या है देखना। सबसे पहले तो सर आप नंबर लिख लो, आप एक दो तीन, ठीक है सर, फोर फाइव सिक्स, ठीक है सर, आठ आएंगे ना तो सेवन एट, ठीक है सर। अब तुम्हें सबसे पहले एक बात बताऊं, सबसे पहले एक बात बता दूं कि बेटा याद रखना, किसी भी सेट का सबसेट अगर तुम्हें निकालना है तो एक चीज तो तुम्हारे माइंड में क्लियर कट समझ में आनी चाहिए, जिस सेट का सबसेट निकाल रहे हो वो सेट खुद का सबसेट होता है। Every set is a subset of itself. बात नंबर एक। सर इसका मतलब अगर मैं आपसे कहूं कि ये खुद का सबसेट होगा तो सही बात है, बिल्कुल सही बात है। मतलब आठ सबसेट में से एक सबसेट वो खुद अपना सबसेट होगा। मतलब हम कह सकते हैं कि A is the subset of A itself. जी हां, हर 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 सेट अपना खुद का सबसेट होता है। तो सर हमें समझ में आ गया कि एक सबसेट तो हमको मिल गया, ये खुद होगा माइनस वन जीरो वन, ठीक है। इसको यूनिवर्सल सबसेट बोलते हैं। देख लेना बेटा टाइप ऑफ सबसेट, सबसेट वाले वीडियो के बाद मेरा एक वीडियो आया था जिसमें मैंने समझाया था टाइप्स ऑफ सबसेट, ठीक है, पढ़ लेना बेटा, देख लेना उसको। नेक्स्ट सर क्या है, नेक्स्ट क्या है, चलो ये हो गया सर। नेक्स्ट अपना ध्यान से सुनना बेटा, एक और रूल है, एक और चीज है, एक और इंफॉर्मेशन है, बहुत बढ़िया, बहुत धांसू इंफॉर्मेशन है। क्या सर? जैसे आपको बच्चा याद रखना है कि हर सेट अपना खुद का सबसेट होता है, वैसे एक बात और याद रखनी है, एम्प्टी सेट हर सेट का सबसेट होता है। Empty set is a subset of every set in this world. इसका मतलब सर एक ये जो सेट आपने बनाया एम्प्टी सेट, ये सबसेट होगा इस सेट ए का, बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा बेटा, 110% होगा, 110% होगा। तो सर इन आठ सबसेट में से दो तो हमें यही मिल गए, अगर आपने ये दोनों अपने दिमाग में रख लिए, बाकी सबसेट आप आराम से बना लोगे। ये दो सबसेट तो रहेंगे बेटा, हर एक, ध्यान रखना, मैं प्लीज यार बहुत अच्छे से बता रहा हूं, याद रखो हर एक सेट का, हर एक सेट का सबसेट एम्प्टी सेट होता है। Empty set is the subset of every set. दूसरी बात, every set is its own subset, her set अपना खुद का भी सबसेट होता है। चलिए सर, ये दो चीजें तो हो गई, ये दो चीजें तो हो गई। अब बाकी छह सबसेट कैसे आएंगे? ये बड़ा आसान क्वेश्चन है। सर हमारे पास कौन कौन से एलिमेंट्स हैं? सर सबसे पहला एलिमेंट है माइनस वन, सबसे पहला एलिमेंट है माइनस वन, लिख दो बेटा माइनस वन। दूसरा एलिमेंट क्या है? दूसरा एलिमेंट है जीरो। सर दूसरा एलिमेंट दूसरे पे लिखो, यहां लिख दो सर जीरो। तीसरा एलिमेंट क्या है बेटा? तीसरा एलिमेंट है हमारे पास वन। तीन एलिमेंट्स ही है सर हमारे पास वन। बेटा इन सबको सिंगलटन सेट में पैक कर दो। सर इन सबको सिंगलटन सेट में पैक कर दो, इन सबको सिंगलटन सेट में पैक कर दो। लो तीन सबसेट तो यही आ गए, तीन सबसेट तो यही आ गए जो सिंगल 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 एलिमेंट्स अपने अंदर रखे हुए हैं। मतलब सेट वन, सेट वन ये सबसेट है, चेक कर लो। सबसेट कैसे चेक करते? इस सेट के एलिमेंट्स इस सेट में मौजूद होने चाहिए। सर इस सेट के अंदर वन है, क्या इसके अंदर वन है? हाँ है, तो ये सेट इस ए का सबसेट है। <clears throat> समझ में आ गया? यस सर। अच्छा बाकी कैसे चेक करेंगे? अभी single number single number single number की बात हो रही थी, अब डबल डबल में खेल लेते हैं सर। कैसे डबल डबल में खेल लेते हैं? देखो अपने पास है minus one, zero as well as one. अब देखो डबल डबल में खेलने का क्या मतलब है। अभी हमने अकेला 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 सेट बना दिया इन तीनों का, ठीक है सर, डन, ठीक है सर, डन। एक काम करो, अब पेयर बना लेते हैं। माइनस वन कॉमा जीरो लिख दो सर, एक आ गया माइनस वन कॉमा जीरो और इनको सेट में पैक कर दो। लो भैया एक और सबसेट आ गया, क्या बात है सर, मजा आ गया सर। ऐसे ही जीरो कॉमा वन लिख दो, ओहो <clears throat> जीरो कॉमा वन आ गया सर, ये भी एक सबसेट आ गया। अब क्या है सर, एक और आ सकता है क्या? ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, इन दोनों को हमने एक साथ लिख लिया है ना, माइनस वन कॉमा जीरो, इन दोनों को एक साथ लिख लिया, हाँ सर ये भी हो गया। अब क्या आ सकता, सोचो ना, ए कॉमा बी लिख लिया, बी कॉमा सी लिख लिया, भाई माइनस वन और वन को भी तो लिख सकते, इनको क्यों छोड़ रहे हो, इनको भी साथ ही बना दो, माइनस वन और वन को भी लिख दो। और बेटा ये हो गए हमारे पूरे आठ के आठ सबसेट, खत्म हो गया क्वेश्चन। जल्दी से कॉपी कर लो, खत्म हो गया क्वेश्चन बेटा। कितना आसान है, किसी भी सेट के सबसेट हम बना सकते हैं, बस फर्क इतना है कि अगर नंबर ऑफ सबसेट बहुत ज्यादा आ गए तो बेटा वो दिक्कत हो जाएगी, है ना, तो दिक्कत हो जाएगी। <clears throat> अभी इसी की जगह मान के चलो एक और एलिमेंट दिया होता तो एन की जगह चार हो जाता, है ना, चार हो जाता, एन की जगह फोर, एन की जगह फोर हो जाता तो ये कितना हो जाता, ये हो जाता सिक्सटीन। फिर अपन को सोलह सबसेट बनाने पड़ते और उसमें लगता फिर टाइम, उसमें लगता फिर टाइम। डन है सर, बिल्कुल डन है। तो ये हो गया सबसेट किसके, subset of given set that is minus one, zero and one. Done. इसको इरेज कर रहा हूं, I am erasing it now. Let us move on to next question या एग्जांपल कह सकते हो आप पच्चीस। ये आखिरी एग्जाम्पल है, इसके बाद अपना ये सेशन कंप्लीट हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ये वीडियो फिनिश हो जाएगी। जल्दी से पढ़ लो बेटा एग्जाम्पल नंबर पच्चीस, ट्वेंटी फाइव। क्वेश्चन या example says So show that A union B is equal to A intersection B implies A is equal to B. भैया ये तभी पॉसिबल है जब ए और बी इक्वल होंगे, ये तभी पॉसिबल है जब ए और बी इक्वल होंगे। इसको इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा समझाने में, तो समझते हैं, ठीक है। अभी इसको भूल जाओ, अभी इसको भूल जाओ। अभी अपन को ये शो करना है, ये शो करना है। कोई भी दो सेट ले लो सर, कोई भी दो सेट ले लो, चलो लेट कर लेते हैं sir. Let A is equal to कुछ भी ले लो भाई, ए बी सी ले लो सर, ठीक है, ए बी सी और बी ले लो, कुछ भी ले लो, कोई मतलब नहीं है। हो सकता है तुम कुछ कॉमन रख लोगे या डिसजॉइंट सेट ले लोगे, तुम्हारी मर्जी यार, तुम्हें जैसा चलाना है, ठीक है सर। तो एक काम करते हैं, <clears throat> यहां पर अपन सी डी ई ले लेते हैं, ठीक है सर, है ना। मैंने एक सी यहां, एक सी यहां, मतलब मैंने कॉमन ले लिया। थोड़ा सा मैंने सोचा कि चलो यार इनको डिसजॉइंट ना करा के इनको सी और सी मैच करा देते हैं, कुछ तो कॉमन रख दिया अपन ने, ठीक है सर। दोनों सेट में सी कॉमन है। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, तो सर अब अपन ए यूनियन बी निकालेंगे, है ना, ये वाला पार्ट निकालेंगे, फिर अपन ए इंटरसेक्शन बी निकालेंगे। डन सर। तो ए यूनियन बी क्या होगा? ए यूनियन बी होगा बेटा, ए और बी दोनों सेट को कंबाइन कर दो, ए और बी के दोनों के एलिमेंट्स को एक ही में रख दो, तो ये आ जाएगा बेटा, ए के एलिमेंट्स आ जाएंगे ए बी सी, ये ए के एलिमेंट्स होगा, बी के एलिमेंट सी डी ई, पर सी तो यहां ऑलरेडी लिखा हुआ है सर, ए के आ गए ए बी सी, अब बी के element C D E, C D E लिखना पड़ेगा। मैं दोबारा से सी नहीं लिखूंगा क्योंकि ऑलरेडी सी यहां मौजूद है, तो मैं डी और ई लिख दूंगा सर। ये हो गया A union B. A intersection B देखो बेटा, ए इंटरसेक्शन बी, इंटरसेक्शन बोले तो कॉमन कॉमन वाली चीज है बेटा, इसमें सिर्फ सी और सी कॉमन है, वो तो मैंने ऐसे ही ले लिया, ठीक है, सी और सी कॉमन है, तो सर हमने सी और सी कॉमन रख दिया। <clears throat> क्लियरली हम कह सकते हैं ए यूनियन बी यहां पर इक्वल नहीं आ रहा है ए इंटरसेक्शन बी से। क्यों सर? यहां देखो ए इंटरसेक्शन बी में एन मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट एक है, है ना, और ए यूनियन बी में एन नंबर ऑफ एलिमेंट पांच है, तो भैया एन इसका एक पांच है और इसका जो एन है वो वन है। जब कार्डिनल नंबर ही मैच नहीं करे तो सेट इक्वल कहां से हो जाएंगे? सेट इक्वल, ये भी एक सेट है बेटा, this is a set, this is a set, ये दोनों सेट इक्वल कब होंगे? जब कार्डिनल नंबर इक्वल होंगे और उनमें मौजूद एलिमेंट्स भी इक्वल होंगे। तो भैया यहां तो ये इक्वल नहीं आ रहे, तो ये इक्वल कैसे होंगे? ये इक्वल सिर्फ ऐसे होंगे जब ए और बी आपको इक्वल दिए हो या लेना पड़े। तो सर एक काम करते हैं, अब let us take let us take A is equal to B, let us take set A is equal to set B। मतलब जो सेट A लेना है अपन को वो ही सेट B लेना है। मतलब अगर मैंने सेट A में P Q R लिया तो मेरे प्यारे बच्चे <clears throat> सेट ए और सेट बी इक्वल कब होंगे? जब उनमें सेम सेम एलिमेंट्स मौजूद होंगे, बिल्कुल सेम एलिमेंट्स होंगे, दोनों का कार्डिनल नंबर सेम होगा, तब वो इक्वल सेट कहलाएंगे। तो सर बी क्या हो जाएगा? बी भी हो जाएगा बेटा पी क्यू आर। हो सकता है इसके ऑर्डर में कुछ फर्क हो, क्यू आर पी लिख दो, क्यू क्यू पी आर लिख दो, कुछ भी लिख दो, लेकिन ऑर्डर में फर्क हो सकता है, लेकिन जो यहां है वही यहां, जो यहां वही यहां, जो यहां वही यहां। Total number N, total number N यानी थ्री थ्री, तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स तीन, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स तीन मैच होना चाहिए। इक्वल सेट तभी होगा बेटा जब इन दोनों में दो कंडीशंस फुलफिल हो, मतलब number of elements in A और number of elements in B ये इक्वल हो, साथ ही साथ सर एक और चीज हो, क्या, एलिमेंट्स कॉमन हो दोनों में, elements in A and B are common, in A and B are common, ठीक है सर, डन। कॉमन बोले तो बिल्कुल सेम होना चाहिए, डन सर। आगे चलते हैं सर। अब यहां पर फिर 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 से वही काम करेंगे जैसे ए और बी लेट किया था, अब वहां पर फिर से वही काम किया जाएगा। ए यूनियन बी निकाल बेटा, A union B. Sir A union B बोले तो हमें वो चीजें लिखनी है जो ए और बी दोनों में हो। तो सर ए के भी सारे एलिमेंट्स लिख दो, बी के भी सारे एलिमेंट्स लिख दो। सर ए के अंदर है B comma P comma Q comma R, ठीक है, ए के लिख लिए। अब बी के लिख दे बेटा, तो सर बी के जैसे ही पी लिखने जाऊंगा ऑलरेडी लिखा है, क्यू जैसे ही लिखने यहां जाऊंगा ऑलरेडी लिखा है, आर जैसे ही यहां लिखने जाऊंगा ऑलरेडी लिखा है। मैं कहूंगा यार छोड़ो यार ये तो ऑलरेडी है। फिर मैं कहूंगा ए इंटरसेक्शन बी, तो सर ए इंटरसेक्शन बी मतलब वो चीज है, देखो ए यूनियन बी में अपन वो चीजें लिख देते हैं जो ए में भी हो और अपन को बी में, मतलब ए और बी दोनों के ही एलिमेंट्स लिख दो भाई, कॉमन वॉमन नहीं देखा जाता, ए के भी लिख दो बी के भी लिख दो, बस रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अपन ने लिख दिया। अब ए इंटरसेक्शन बी में कॉमन सर पी और पी कॉमन है लिख दो, क्यू और क्यू कॉमन है लिख दो, आर और आर कॉमन है लिख दो, ठीक है सर, रिटर्न। अब क्या करेंगे देख लो भाई, मैच कर लो। Therefore we can say that A union B is same as A intersection B, खत्म, <clears throat> डन सर, डन डन। लो भैया हो गया कंप्लीट। ये सिर्फ तभी होगा जब दोनों सेट जिनका आप इंटरसेक्शन और यूनियन निकाल रहे हो वो दोनों सेट बिल्कुल सेम बिल्कुल इक्वल होंगे, तब जाके ये इक्वल आएगा। डन है सर, हम्म बिल्कुल डन है। आई होप अब आपको इतना 110% क्लियर हो गया होगा। Now let us end this video. अपने ये सारे के सारे वीडियोस कंप्लीट हो ही गए, मतलब वीडियोस कह रहा हूं यार, सॉरी, अपने सारे के सारे ये कंप्लीट हो ही गए हैं क्वेश्चंस, है ना। So let us end this video. और वीडियो को एंड करने से पहले मैं फिर बता देना चाहता हूं बेटा कि इन सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस दमदार तरीके से कर लेना, नहीं तो दिक्कत में आ जाओगे, ठीक है। तो भाई Magnet Brains पर पढ़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से शुक्रिया। अगर आपको ये सारे के सारे एक्सप्लेनेशन समझ में आए हैं तो लाइक किए बिना मत जाना, वरना लगेगा माता रानी का पाप, ठीक है। पाप से बचना है तो लाइक कर देना, ठीक है। और इस वीडियो का जो लिंक है वो शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ यार, ताकि उनका भी भला हो जाए। K twelve that is kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक English medium CBSE board, all the classes, all the subject, all the chapters, all the topics, all the subtopics, all the questions, all the examples, everything A to Z we are covering for you. आपको बढ़िया से बढ़िया वीडियोस, आपको आपको इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन वाले वीडियोस हम प्रोवाइड कराते हैं for every class, for every chapter, for every subject of K twelve CBSE English medium board, only on Magnet Brains YouTube channel. इसी के साथ आपको सारे वीडियोस अरेंज मिल जाएंगे प्रॉपर प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में, और सारे के सारे वीडियोस आप, सारे के सारे प्लेलिस्ट, सारे के सारे सीक्वेंस, आप सब कुछ हमारे यूट्यूब चैनल के अलावा हमारे एप्लीकेशन और हमारी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। Everything is updated there also. बढ़िया तरीके से आप पढ़ाई कर सकते हो यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन तीनों जगह। इसी के साथ बताना चाहता हूं, हिंदी मीडियम वाले बच्चे जो UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड, इन पांच बोर्ड से रिलेटेड है। इन पांच बोर्ड में से किसी भी बोर्ड में वो रिलेटेड है, पढ़ाई कर रहे हैं, हिंदी मीडियम वाले किसी स्कूल में पढ़ रहे हैं, जो क्लास सिक्स से बारहवीं तक, छठी क्लास से बारहवीं क्लास तक पढ़ाई कर रहा है, किसी भी एक क्लास में हो, तो भैया उनके लिए magnet brains Hindi medium channel पर धुआंधार पढ़ाई चल रही है। आप वहां पर जाके सारे अपने बेस्ट टीचर से पढ़ाई कर सकते हैं। आपको वहां पर भी बिल्कुल वैसे ही फॉर्मेट में सारे वीडियोस हम प्रोवाइड करा रहे हैं जैसे इस इंग्लिश मीडियम वाले चैनल पर इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। इसी के साथ नोट्स, भाई मैंने कहा था ना नोट्स बताऊंगा, तो देखो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व इंग्लिश मीडियम की बात की जा रही है। क्लास सिक्स से twelve CBSE board and that too बेटा इंग्लिश माध्यम। अगर आप किसी भी क्लास में फॉल आउट करते हैं सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक CBSE इंग्लिश मीडियम, तो आपको हमारी वेबसाइट को चेकआउट करना है, that is W W W dot magnet brains dot com, या एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना गूगल प्ले स्टोर से, ठीक है। दोनों ही जगह आपको इंटरफेस कुछ ऐसा मिलेगा, बस ग्रैब ई नोट्स पे क्लिक करना दोस्त, उसके बाद अपनी क्लास बता देना, उसके बाद अपना सब्जेक्ट बता देना, जो सब्जेक्ट आपको चाहिए, जिस सब्जेक्ट के नोट्स आपको चाहिए, बढ़िया पीडीएफ और ई बुक्स डाउनलोड कर लेना, उसके बाद अपनी धुआंधार पढ़ाई शुरू कर देना, जो आपको एक अलग ही लेवल पर पहुंचाएगी दोस्त, ठीक है। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, till then happy learning, take care, bye.